दशहरे के उपलक्ष्य में gorkhali सुधार सभा द्वारा शुक्रवार को घड़ी कैंट में हामरो दशे कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसके तहत gorkhali सुधार सभा के लोगों ने विभिन्न सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किए, साथ ही gorkhali गाने भी गाए, जिसे लोगों ने खूब सराहा। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि मसूरी के विधायक ganesh joshi रहे।
सर, आज आप यहाँ कार्यक्रम में आए हो, क्या कुछ कार्यक्रम था आज आपने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है?
देखिए, दशहरा पूरे देश में मनाया जाता है, लेकिन gorkhali, गढ़वाली और कुमाऊं में दशहरे का एक विशेष महत्व है। पूरे 9 दिन व्रत रखने के बाद दशहरे के दिन बड़े परंपरागत तरीके से इसको मनाया जाता है। लेकिन आज कोविड-19 के कारण, क्योंकि कोविड-19 की गाइडलाइन का पालन भी करना है, gorkhali सुधार सभा द्वारा एक सूक्ष्म तरीके से अपने शाखा अध्यक्ष व बूथ प्रमुखों के साथ दशहरे का कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित किया। इस क्षेत्र का जनसेवक होने के नाते मुझे भी उसमें प्रतिभाग करने का मौका मिला।
सर्वप्रथम तो मैं अपने समुदाय के सभी सदस्यों को और उत्तराखंड के जितने भी हमारे वासी हैं सभी को इस दशहरे की शुभकामनाएं देता हूं। और ये एक 1938 की संस्था है जो कि बहुत पुरानी है इस उत्तराखंड में, क्या पूरे ऑल इंडिया में काफ़ी पूर्व है। और इस पर्व को हम हर वर्ष इसी धूमधाम से मनाते आते हैं, पर आज का कोरोना काल की वजह से इसको बहुत ही सूक्ष्म रूप से मनाया गया है। और इस समुदाय का जो हमारी गोरखा सुधार सभा है, इसका उद्देश्य ही गरीबों की सहायता, पिछड़े हुए वर्गों को अपकिपमेंट देना, बच्चों को शिक्षा के लिए प्रेरित करना, उनको छात्रवृत्ति प्रदान करना, विधवाओं की बच्चियों की शादी के लिए अनुदान देना, गरीबों को जो दाह संस्कार के उसके लिए फ्यूनरल अलाउंस देना और सिलाई बुनाई कढ़ाई कंप्यूटर की बेसिक शिक्षाएं ये निरंतर करके आ रही है। और प्रशासन से हमारा हमेशा तालमेल है कि सिर्फ not only कि हमारे समुदाय के लोगों को, जो भी और इससे सम्मिलित होना चाहते हैं, हम सभी को ये प्रोवाइड करा रहे हैं।
राजधानी में चलाए जा रहे atikraman हटाओ अभियान के दौरान रास्ते में आए मंदिरों को भी तोड़ दिया गया। इससे हिंदू समाज व हिंदू संगठनों में रोष है। शुक्रवार को इस संबंध में हिंदू संगठनों विश्व हिंदू परिषद व बजरंग दल के सदस्यों ने जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंप दिया। ज्ञापन में इस बात पर रोष प्रकट किया गया है कि जब हमारे मंदिर तोड़ने ही थे तो इन त्योहारों के समय पर क्यों तोड़े गए, हमें समय दिया जाना चाहिए था। हमारी मांग है कि राजधानी में जितने भी मंदिर तोड़े गए हैं उनके लिए कोई निर्धारित स्थान तय किया जाए। इस मामले में विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल के केंद्रीय मंत्री एवं प्रदेश अध्यक्ष रवि देव किशन ने क्या कहा।
एक तो मंदिरों को प्रतिमाएं हटाने के लिए समय नहीं दिया गया।
और ये आजकल त्यौहार चल रहे हैं, नवरात्र हैं, और नवरात्र के दिनों में मंदिरों को इस प्रकार से तोड़े जाना ये हिंदू समाज के साथ बड़ा अन्याय है। दूसरी ओर बहुत सारे ऐसे अन्य भी मस्जिद और कब्रें हैं जिनको समय भी दिया गया है, अभी तक तोड़ी नहीं गई। और इसी संबंध में हम आकर यहाँ मिले थे कि हिंदू समाज के साथ पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए, हिंदू समाज को एक सॉफ्ट टारगेट नहीं समझना चाहिए। इसके लिए फिर हमको आगे अगर इसी प्रकार से अन्याय होगा तो फिर हमको कोई दूसरा रास्ता देखना पड़ेगा।
डीएम ने क्या कुछ आश्वासन दिया?
हमको बहुत आश्वासन दिया, अच्छा उनकी तरफ से पॉजिटिव हमको आंसर मिला है।
उत्तराखंड देहरादून से मनोज कुमार की रिपोर्ट।
Nation one की खबरों के अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, पसंद आई वीडियो को शेयर करना ना भूलें और ज्यादा जानकारी के लिए लॉग इन करें www.nationone.tv पर। अधिक जानकारी के लिए आप हमें ट्विटर, फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए बने रहें nation one के साथ।